तो दोस्तों, एक नवजात शिशु में अक्सर एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम देखी जाती है, वो है Lactose Intolerance. और ये Lactose Intolerance होने की वजह से बच्चों में पेट में दर्द, पेट फूला, bloating, गैस से जुड़ी समस्या होती है। और ये सब प्रॉब्लम तब दिखाई देती है जब बच्चों में यानी एक नवजात शिशु में Lactose Intolerance होते हैं। तो दोस्तों, ये Lactose Intolerance आखिर है क्या और ये बच्चों में क्यों दिखाई देते हैं और ये Lactose Intolerance होने के बाद क्या-क्या मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है, तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये Lactose Intolerance है क्या। तो दोस्तों, ये Lactose Intolerance जो है ये एक प्रकार के डाइजेस्टिव प्रॉब्लम होते हैं जिसमें एक नवजात शिशु के शरीर प्रॉपरली लैक्टोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। और दोस्तों, ये जो लैक्टोज है ये न्यूबॉर्न बेबी के लिए एक इंपॉर्टेंट एनर्जी सोर्सेस है, क्योंकि दोस्तों माँ के दूध में कार्बोहाइड्रेट के रूप में ये लैक्टोज ही होता है जो कि बॉडी को ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। लेकिन इस लैक्टोज को डाइजेस्ट करने के लिए बॉडी में एक एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है और उस एंजाइम का नाम है लैक्टेज एंजाइम, जो कि शिशु के इंटेस्टाइन में यानी पेट में मौजूद होता है। नॉर्मली एक नवजात शिशु के डाइजेस्टिव सिस्टम में ये लैक्टेज एंजाइम जो है ये हाई मात्रा में पाया जाता है और इसीलिए एक नवजात शिशु माँ के दूध को इजीली डाइजेस्ट कर पाते हैं। लेकिन अगर किसी कारण की वजह से किसी बच्चों को Lactose Intolerance हो जाते हैं तो उनकी बॉडी में ये जो एंजाइम है, लैक्टेज एंजाइम है, इसकी कमी होने लगती है, जिसकी वजह से वो माँ के दूध को यानी मदर मिल्क को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से गैस, bloating यानी पेट फूला, पेट में दर्द जैसे समस्या दिखाई देते हैं। तो ऐसे परिस्थितियों में बच्चों को ये लैक्टेज एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे में आप ये Neosmile Drops जो है ये यूज़ कर सकते हो, जिसके अंदर आपको मिलता है ये लैक्टेज नामक एंजाइम मिल जाता है, जो कि आसानी से माँ के दूध को डाइजेस्ट करने के लिए मदद करते हैं, जिसकी वजह से पेट दर्द, गैस और पेट फूला को कम करने के लिए मदद कर सकते हैं। तो इसे कैसे लिया जाता है तो चलिए देखते हैं। तो ये Neosmile Drops जो है ये माँ के दूध के साथ यानी बच्चे के खाने के साथ दो या तीन बूंदे देकर या फिर चार बूंदे तक आप दे सकते हो मैक्सिमम, तो देकर आपको बच्चे को देना है, जिसकी वजह से उसके पेट में जो लैक्टेज एंजाइम की कमी हो रहा था उस कमी को दूर करने के लिए मदद कर सकता है, जिसकी वजह से बच्चों की पेट फूला, पेट दर्द, गैस की समस्या जैसी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं। और ये जो Neosmile Drops है ये आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको मिल जाएगा। अगर आपके बच्चे की हमेशा पेट में दर्द या फिर गैस की समस्या रहती है तो हो सकता है कि आपके बच्चे को Lactose Intolerance हो सकता है। तो ऐसे परिस्थितियों में आप आ, बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें, तो ये ड्रॉप आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हो अगर आपके बच्चे को ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो फिर। और इसे इस्तेमाल करने की वजह से ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो I hope कि इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा। तो मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।